नमस्कार, स्वागत है आपका Newz World India पर। मैं हूं आपके साथ भारती सिंह। नजर डाल लेते हैं खास खबर पर। उत्तर भारत के विशालतम दक्षिण शैली के सबसे बड़े मंदिर रँगनाथ मन्दिर में शुक्रवार को बैकुंठ एकादशी के अवसर पर बैकुंठ द्वार को खोला गया। ब्रह्म मुहूर्त में भगवान रंगनाथ माता गोदा के साथ निज मंदिर से पालकी में विराजमान होकर बैकुंठ द्वार पहुंचे, जहां स्वामी गोवर्धन रंगाचार्य जी के निर्देशन में मंदिर के पुजारियों द्वारा पाठ किया गया। करीब आधे घंटे तक हुए पाठ और अर्चना के बाद भगवान रंगनाथ और शठ कोप स्वामी की सवारी मंदिर प्रांगण में भ्रमण करने के बाद पौंडनाथ मंदिर पहुंची, जिसे कहा जाता है कि यह बैकुंठ लोक में है, जहां भक्त बैकुंठ द्वार से निकलकर अपने आराध्य के दर्शन करते हैं। मंदिर के स्वामी रघुनाथ जी ने बताया कि इक्कीस दिवसीय बैकुंठ उत्सव में ग्यारह बैकुंठ एकादशी पर्व पर वैकुंठ द्वार खोला जाता है। यह एकादशी पर्व की सर्वश्रेष्ठ एकादशियों में से एक मानी जाती है। मान्यता है कि बैकुंठ एकादशी पर जो भी भक्त बैकुंठ द्वार में निकलता है उसे बैकुंठ धाम की प्राप्ति होती है। मंदिर की मुख्य कार्यकारी अधिकारी श्रीनिवासन की माने तो अलवारचार्य बैकुंठ उत्सव के दौरान अपनी रचित गाथाएं भगवान को सुनाते हैं। बैकुंठ एकादशी के दिन दक्षिण के सभी वैष्णव मंदिरों में बैकुंठ द्वार ब्रह्म मुहूर्त में खोला जाता है। इसी परंपरा का निर्वहन वृंदावन स्थित रँगनाथ मन्दिर में किया जाता है। बैकुंठ उत्सव के दौरान पुरुषोत्तम स्वामी, शाश्वत स्वामी, यदुराज स्वामी, राम्य रंगाचार्य, मालदा गोवर्धन श्रीनिवासन, राजू स्वामी, रंगा स्वामी, तिरुपति, आनंद राव, राकेश देव आदि प्रमुख रूप से उपस्थित रहे। फिलहाल खास खबर में इतना ही। जुड़े रहिए Newz World India के साथ।